दूस्तो आइटल फिर से लेकर आ चुका है एक नया फोन जहां दूस्तो यहां पर देख सकते हूं इस वीडियो में हम इसकी अंबॉक्सिंग करने वाले हैं आपको बता दू आइटल ना बहुत ही कमाल कमाल के फोन लांच करता रहता है अंडर 5000 मतलब कि कम प्राइज में अच इसकी कितनी रखी गई है प्राइस सारी चीजें सो चले में इस वीडियो को इस्टार्ट करते हैं सो यहां पर करते हैं इसका जो सेल है उसे ब्रेक अभी इस फोन को मैंने नहीं देखा है आपके सामने इसे ओपें कर रहा हूं एंड फिर देखते हैं कैसा ही यह फोन एंड क्या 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 फिचर्स है एंड इसकी प्राइस क्या होगी सो फटा फट हम इसे जो है ओपें कर लेते हैं सो गैस यहां पर आप देख सकते हो बॉक्स को ओपें करते ही सामने एफटी सेवन दिख रहा है एंड इसे हम फटा फट बाहर निकाल लेते हैं सबसे पहल और दोस्तों हमें ये 5W काना सिंपल सा चार्जर देखने को मिल रहे है यहां पे आप देख सकते हो वाइड कलर में छोटा सा एक्दम सिंपल सा ही चार्जर है साथी साथ यहां पे 3020MH की ये बैटरी देखने को मिली जो की एक रिमुवेबल बैटरी है साथ में हमें ये एक USB केबल भी दिया गया है Micro USB केबल है जिससे फोन चार्ज होगा एंड बॉक्स के अंदर कुछ भी नहीं है सो फटापट दोस्तों हम इस फोन को बाहर निकालते हैं इस रैपर से एंड दिखाता हूँ अब हम इसे खोलते हैं इसके अंदर बैटरी डालते हैं तो यहाँ पे हम बैटरी इंसर्ट कर देते हैं आपको बता दू यह dual sim वाला है साथी साथ दोनों sim जो है 4G वाले हैं तो दोनों sim में 4G support है यह बंद हो गया अब हम इसे boot करते हैं boot करते हैं दोस्तों यहाँ पे 5.5 इंच की HD plus IPS pool screen जो है डिस्पले देखने को मिल रहा है और बैक साइड में हमें fingerprint sensor भी दिया गया है और यहाँ पे camera की बात कहें तो पाच MP का dual camera setup देखने को मिल रहा है साथ में flash light भी दिया गया है और यह camera HD है यहाँ पे आप देख सकते हो उसके बात नीचे की दरफ दोस्तों हमें ITIL की branding एंड एक speaker देखने को मिल रहा है और यहाँ पे नीचे हमें charging port एंड एक microphone भी दिया गया है उसके बात दोस्तों right side में हमें एक power button और एक volume button भी मिलता है और उपर की दरफ एक just headphone jack है बस सामने की दरफ दोस्तों हमें एक 5MP करना selfie camera साथ में flash light भी मिल जाता है और कुछ भी नहीं है तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो phone है वो boot हो चुका है तो setting में जाते हैं यहाँ पे देखते हैं क्या क्या चीज़े इसमें देखने को मिल जाती है तो आपको बता दो दोस्तों इसमें हमें 2GB RAM 32GB का internal storage भी मिल जाता है जिसे आप expand कर सकते हो 32GB तक इसमें हमें Android 9 Pie देखने को मिल रहा है Go Edition का यहाँ पे आप देख सकते हो तो यह सारी के सारी features दिये गए है तो काफी ठीक है एंड उसके बाद दुस्तों यहाँ पे fingerprint टेस्ट कर रहा था आप खुद देख सकते हो काफी ठीक था कि यह fingerprint ओवर कर रहा है आप खुद देख लिजे मनलब कि यार बहुती तेजी से यह जो है camera की बात करें न तो यहाँ पे मैं camera on करके आपको दिखा देता हूँ selfie and back side में दोनों side में आपको 55 MP का camera है इसमें दुस्तों आपको inbuilt filter भी देखने को मिल जाते हैं जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो तो अगर आप filter यूज करते हो न तो काफी ज़्यादा मजाएगा अब आपको इसे यूज करने में तो camera आप यहाँ पे देख सकते हो काफी ठीक टक लग रहा है यार मतलब कि एकदम सही है यार इस budget में अगर हम देखे न इतना अच्छा camera मिल रहा है तो बहुत ही सही है उसके बाद यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ इसमें कितने सारे features आप देख सकते हो मतलब कि काफी सारे इसमें advanced features भी देगे गए है और यह सारे कि सारे features भी मिल जाते है उसके बाद guys यहाँ पे कुछ photos हैं जो कि इसी camera से click किये गए है जो मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ आपको देख सकते हो कितनी अच्छी photo आई है और इस phone में दूस्तों आपको 1.4 GHz quad-core processor भी दिखने को मिल जाता है जिस पे यह phone वर्क करने वाला है अब मैं आपको बता दूँ यह सारा का सारा जो package है ना यह आपको मिलेगा 5,499 रुपे में मतलब इतने budget में आपको यह पूरा का पूरा package मिलने वाला है यह phone मिलने वाला है और यह Amazon exclusive product है तो कापी easy पड़ेगा आपको इसे purchase करने में Amazon से दोस्तों यह आपको phone कैसा लगा नीचे अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेर जरूर कर दो है फटा फटा और साथ ही यह चैनल को सुस्क्राइब कर दो ताकि आप कोई भी हमारी वीडियो ना मिस ना कर पाओ थैंक दोस्तों बाइ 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 टेक केर